Hello everyone, welcome to CIZ Plus, India's number one online learning platform for the engineers. और आज के लेक्चर में मैं डिस्कस करने वाला हूं आपको जो हमारा 27 अभी अक्टूबर को एग्ज़ाम हुआ है Mechanical Engineering का, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में, कि क्वेश्चन किस लेवल के पूछे गए हैं, किस सब्जेक्ट से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसा कि मैं पहले से ही बताता आ रहा हूँ, आप अगर वीडियो फॉलो करते हो, लेक्चर फॉलो करते हो, तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि जो मैंने पहले स्ट्रेटजी बताई थी उसी पर बेस्ड पेपर आया है फिर से। ठीक है, बहुत मज़ा आने वाला है, तो पूरे सेशन को एंड तक देखना है। इसमें मैं टेक्निकल, नॉन टेक्निकल सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा कि किस लेवल के क्वेश्चन पूछे गए, किस सब्जेक्ट से कितना पूछा गया है, वेटेज किसका सबसे ज़्यादा है। उम्मीद करता हूं आप सभी का पेपर अच्छा हुआ होगा। फिर भी अगर किसी का पेपर थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है, कितने नंबर का हुआ है, बहुत से बच्चों को यही डाउट हुआ सर कितना कट ऑफ जाने वाला है, वो सारी चीज़ें मैं इस सेशन में डिस्कस करूंगा। तो पूरे सेशन को एंड तक बने रहना और देखना चीज़ों को किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दूसरी चीज़ हम ये भी देखेंगे कि सर नॉन टेक्निकल जो पोर्शन होता है जीके का, उसमें किस लेवल के क्वेश्चन पूछता है, किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन टच करता है। तो पहले भी मैंने आपको जीके का एक वीडियो बनाया था एग्जामिनेशन से पहले, जिसने भी देखा होगा उसको रियलाइज़ हो गया होगा कि हाँ पेपर का लेवल उसी पैटर्न पर आता है जैसा कि पहले आपको बताया गया है। और अगर किसी का पेपर थोड़ा बहुत गड़बड़ हो गया है, मिसमैच हो गया है, तो टेंशन नहीं लेनी है, बस मुस्कुराते रहना है, इसी तरह देखते रहना है CIZ Plus पर हर एक कंसेप्ट को आसान करने का तरीका कि कैसे हम अप्रोच करें एग्जामिनेशन की तरफ। जिन लोगों का 2019 का पेपर अच्छा नहीं हुआ है तो 2020 को टारगेट बना ले, क्योंकि मार्च में पेपर होने वाला है। उसकी भी स्ट्रेटेजी आपको मिलेगी, तरीका भी मिलेगा, कहाँ से पढ़नी है चीज़ें, कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट क्या कवर करना है कि क्वेश्चन आपके एज इट इज़ आपसे फ्रेम हो जाए एग्जामिनेशन में और आप अटेम्प्ट ज़्यादा करके आ जाओ। तो सारी चीज़ें हम स्टार्ट करते हैं ज़्यादा समय ना लेते हुए। तो जो भी स्टूडेंट आज के सेशन में नया जुड़े हैं, एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक बटन को हिट करें जल्दी से फटाफट, ठीक है, ताकि मैं स्टार्ट करूं। वेरी गुड, बहुत अच्छे। Mechanical Engineering का मैं डिस्कस कर रहा हूं, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल तो सबके लिए कॉमन है, टेंशन नहीं लेनी है। देखो इधर पहले हम देख लेते हैं कि हमारा एनालिसिस जो है पेपर का सब्जेक्ट वाइज क्या है। टेक्निकल की बात कर रहे हैं यहाँ पर, सबसे पहले किसकी बात कर रहे हैं, टेक्निकल सेक्शन की। और टेक्निकल में हम Mechanical डिस्कस करेंगे। मैं क्वेश्चन का लेवल भी बताऊंगा, किस तरह क्वेश्चन पूछे गए, क्या क्वेश्चन पूछे गए, एग्जैक्ट किस टॉपिक से आए हैं, ठीक है। पहले समझना है कि मैं हमेशा ये बोलता आता था कि दो सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट हैं, पहला फ्लूइड मैकेनिक्स और थर्मोडायनामिक्स। इस बार थर्मोडायनामिक्स का वेटेज ज़्यादा है फ्लूइड मैकेनिक्स से पूछा गया है।
बट मैंने पहले ही बोला था कि अगर आपने थर्मोडायनामिक्स और फ्लूइड मैकेनिक्स विद एप्लीकेशन के साथ कर लिए तो आपका 50 से 60% पेपर सॉल्व हो गया, आपको सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट सेशन जो हुआ था, फर्स्ट शिफ्ट, दूसरी शिफ्ट, दोनों में थर्मोडायनामिक्स इस बार ज़्यादा पूछी गई है। पिछली बार फ्लूइड मैकेनिक्स पूछी गई थी और थर्मोडायनामिक्स और फ्लूइड मैकेनिक्स हमेशा ज़्यादा पूछी जाती है Mechanical Engineering में। आपको भली भांति पता होगा, नहीं पता है तो आप देखते रहो। सबसे ज़्यादा वेटेज है थर्मोडायनामिक्स का इस बार। बोलो सर थर्मोडायनामिक्स तो बहुत बड़ी है, बेसिक थर्मोडायनामिक्स से भी क्वेश्चन आए हैं प्लस एप्लीकेशन से। अगर मैं सिर्फ बेसिक थर्मोडायनामिक्स की बात करता हूँ, इससे आपको कम से कम सिक्स टू सेवन क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे एग्जामिनेशन में। इस लेवल के क्वेश्चन पूछे गए। एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूँ, देखना, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि एंट्रोपी क्या होती है, एंट्रोपी क्या होती है, ये क्वेश्चन एज इट इज पूछा गया है। अगर किसी ने पेपर दिया उसे रियलाइज भी हो रहा होगा, question same as it is आया। लैंग्वेज के टर्म्स में आया है कि एंट्रोपी सब जानते हैं, एंट्रोपी चेंज अगर मैं लिखता हूँ delta S equal to D Q upon T होता है, बिल्कुल सही। बट क्वेश्चन को देखो घुमाया कैसे गया था, ऑप्शन कैसे दिए गए थे, entropy equal to heat change या फिर हीट ट्रांसफर, ऐसे ऑप्शन थे, हीट ट्रांसफर और डिवाइडेड बाई, यहां पर कांस्टेंट टेम्परेचर दिया था ऑप्शन में, क्या दिया था, कांस्टेंट टेम्परेचर। देखो इस तरह से ऑप्शन थे, heat transfer divide by variable temperature, heat transfer divide by constant temperature, heat transfer divide by कुछ और टेम्परेचर, इस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे। क्लियर है ना। और क्या क्या टाइप के क्वेश्चन थे, जैसे प्रॉपर्टीज से क्वेश्चन आए थे, प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, जैसे हमारी थर्मोडायनामिक्स प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं हम, इंटेंसिव एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, तो इस लेवल के क्वेश्चन पूछे गए। बहुत इजी पेपर था अगर आपने चीज़ें पढ़ी हैं तो। तो ये तो बेसिक थर्मोडायनामिक्स। अगर मैं इसके एप्लीकेशन की बात करता हूँ जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इस बार सबसे ज़्यादा इसका वेटेज रहा है, दैट इज पावर प्लांट. इसका पावर प्लांट का वेटेज सबसे ज़्यादा रहा है। इसमें भी फेवरेट टॉपिक है, मैं बार बार बोलता आ रहा हूँ और पढ़ाया भी है मैंने। कहाँ पढ़ाया सर, हमको तो देखा ही नहीं। <laughs> बिल्कुल सही, बहुत अच्छा क्वेश्चन। अभी बताएं कहाँ पढ़ा है। जो 2020 की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए मैं बहुत ही बढ़िया सरप्राइज देने वाला हूँ। और जहाँ पर पढ़ाया गई ये चीज़ें, जो SSC JE के लिए कोर्स फ्रेम किया गया आपके लिए, उसमें से एज इट इज क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं इस बार भी और आगे आने वाले एग्जाम में भी मिलेंगे, ये हमारा वादा है। ठीक है, पावर प्लांट की बात करते हैं सर, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है बॉयलर। हमेशा से मैं बोलता आ रहा हूँ, कुछ भी नहीं करना, बॉयलर के क्लासिफिकेशन पढ़ने हैं। सीधे क्वेश्चन, फैक्चुअल क्वेश्चन आते हैं क्लासिफिकेशन से कि कौन सा बॉयलर वाटर ट्यूब बॉयलर है, कौन सा फायर ट्यूब बॉयलर है, किसका प्रेशर कितना होता है, सिंपल ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। इस बार देखो एक क्वेश्चन बना था कि बॉयलर में जहां पर हम फ्यूल को जलाते हैं, जिस पर फ्यूल को रखते हैं, उसको क्या नाम बोलते हैं, उसका नाम क्या है, सब जानते हैं, मैंने पढ़ाया भी है, उसको बोलते हैं ग्रिट। ठीक है, तो ऑप्शन में एक ग्रिट ऑप्शन था और आप बड़े आसानी से कर सकते थे। एक क्वेश्चन आया था which of the following is water tube boiler, क्लासिफिकेशन भी बड़े अच्छे से पढ़ाए गए। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि वाटर ट्यूब बॉयलर का मैक्सिमम प्रेशर कितना हम होता है, तो सब जानते हैं 250 बार तक हम वाटर ट्यूब बॉयलर का प्रेशर जनरेट करते हैं स्टीम का। और हमारा जो एक होता है वाटर ट्यूब और एक होता है हमारा, तो बताएगा हमको क्या पता <laughs> दो तरह के होते हैं, fire tube, water tube. Fire tube में 25 बार तक का प्रेशर हम ऑब्टेन करते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए, आपको टेंशन नहीं लेनी। तीसरा अगर मैं बात करता हूँ इसी पावर प्लांट में most important topic Rankine cycle, इससे भी क्वेश्चन अच्छे पूछे जाते हैं। रैंकाइन साइकिल पूछे गए हैं, पूछे जाते हैं। तीसरा, तीसरे नंबर पर थर्मोडायनामिक्स का एप्लीकेशन की अगर हम बात करते हैं, थर्ड नंबर का application that is IC engine. Question बहुत भरमार पूछे गए हैं इस बार भी। बोलो सर इस बार पावर प्लांट में कितने क्वेश्चन आए? कम से कम सेवन टू एट क्वेश्चन या फिर सिक्स टू सेवन क्वेश्चन ही आपको देखने को मिलेंगे फर्स्ट शिफ्ट में और सेकंड शिफ्ट में। बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है, अगर आपने पढ़ा है तो चीज़ें बहुत आसान नजर आएंगी। आईसी इंजन की बात करते हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? Cycles, Otto cycles, diesel cycles. Otto cycle का क्वेश्चन आया था कि ऑटो साइकिल में कौन कौन सी प्रोसेस होती है, ठंडा ही बता देगा <laughs> कितना आसान क्वेश्चन है। तो जितनी भी साइकिल्स हैं हमारी, ऑटो, डीजल और डुअल साइकिल, एटकिंसन साइकिल और हमारी स्ट्रिलिंग, ये सारी साइकिल, एरिक्सन साइकिल, ये सारी साइकिल्स पूछी जाती हैं। आपको चीज़ें पढ़नी भी हैं और क्वेश्चन भी आए हैं। जहाँ तक क्लियर है सबको? जल्दी बताओ, जहाँ तक क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा? ओके। देन आफ्टर अगर मैं बात करता हूँ फोर्थ वन, फोर्थ वन क्या है? आईसी इंजन में एक तो ये पूछा गया है और हमारे पास क्वेश्चन इस तरह के भी पूछे गए थे मोर्स टेस्ट से। मोर्स टेस्ट के क्वेश्चन आए हैं इस बार, एक दो क्वेश्चन मोर्स टेस्ट से देखने को मिला है। और हमारे क्वेश्चन देखने को मिले हैं कि पावर से इंडिकेटेड पावर क्या होती है, फ्रिक्शन पावर क्या होती है, ब्रेक पावर क्या होती है, यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिले हैं आईसी इंजन में। इंडिकेटेड पावर और हमारी ब्रेक पावर क्या होती है और फ्रिक्शन पावर क्या होती है, यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिले आईसी इंजन में। और हमको क्वेश्चन देखने मिले हैं क्लियरेंस रेशियो का क्वेश्चन भी देखने को मिला है इस बार, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़ाई गई हैं, कोर्स में पढ़ाई गई। कौन सा कोर्स है एक बार देख लो, बार बार सर कोर्स का नाम ले रहे हो। This is SSC JE fast track course. ये पूरा कंप्लीट SSC JE को पेपर को लेकर डिजाइन किया गया है और जिसने भी ये कोर्स देखा होगा एग्जामिनेशन से पहले, आपको एज इट इज 60 से लेकर 70 क्वेश्चन एज इट इज जो आपको चीज़ें पढ़ाई गई हैं वो एग्जामिनेशन में देखने को मिली हैं। बोलो सर बाकी 30% कहाँ है? बाकी 30% मैंने चीज़ों को एक्सप्लेन किया है आपको, बट मैंने कुछ चीज़ें नहीं लिखाई जो बिल्कुल सिंपल हैं, लेकिन एक्सप्लेनेशन उनका दिया गया है, तो वो भी चीज़ें आपको एग्जामिनेशन में जो पूछी गई हैं वो भी यहाँ कोर्स में सब कुछ रिलेटेड है। अगर एक बार आप देखोगे वाकई में आपको फील होगा कि हाँ सर पेपर यहीं से आया है। कहाँ मिलेगा ये? आपको मिलेगा W W W dot C I Z plus dot com पर, ठीक है।
तो जो 2020 की तैयारी करना चाहते हैं तो अभी डिस्काउंट भी चल रहा है, दिवाली ऑफर चल रहा है, तो आपको बहुत ही नॉमिनल प्राइसेस में आपको वेबसाइट पर ये मिल जाएगा कोर्स। आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं, चीज़ों को समझ सकते हैं, ठीक है, यहाँ तक किसी कोई डाउट नहीं है। और हाईली हाई क्वालिटी के वीडियोस इसमें प्रोवाइड किए गए हैं आपको समझाने के लिए, हाई क्वालिटी वीडियोस हैं, डाउट सेशंस भी हैं, तो आप चीज़ों को बड़े आराम से समझ सकते हैं। हम आते हैं अपने टॉपिक पर, टेक्निकल में क्या क्या डिस्कस किया गया है। आईसी इंजन हो गया हमारा, उसके बाद बात करते हैं आरएसी की। आरएसी में सर क्वेश्चन पूछे गए, बिल्कुल पूछे गए, दो तीन क्वेश्चन आरएसी में पूछे गए, टू से थ्री क्वेश्चंस आरएसी में पूछे गए। आईसी इंजन में आपके फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस हमको देखने को मिले हैं इस बार, ठीक है। आरएसी में एक तो साइकोमेट्री से क्वेश्चन आए हैं, साइकोमेट्री से, दूसरा आपका रेफ्रिजरेंट से क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, और तीसरा आपको एयर रेफ्रिजरेशन साइकिल से क्वेश्चन आए, उसके अजम्पशन पूछा है, एयर रेफ्रिजरेशन साइकिल के अजम्पशंस पूछा गया है इस बार, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन हमको देखने को मिले आरएसी से। देखो सारे क्वेश्चन पेपर में पूछे गए, मैं लिंक कर रहा हूं आपको चीज़ों को, यहां तक क्लियर है। फिफ्थ वन अगर मैं बात करता हूं फिफ्थ टॉपिक की, फिफ्थ टॉपिक सर कौन सा पूछा गया है? एक होता है हीट ट्रांसफर, ये थर्मोडायनेमिक्स का ही है, बट इससे नो क्वेश्चंस, ये इससे एक भी क्वेश्चंस नहीं आया, और हमने पहले भी बोला था इससे क्वेश्चन आते ही नहीं है, बहुत ना के बराबर है, कभी कभार पूछ लेता है बट अदरवाइज पूछता ही नहीं, क्योंकि सिलेबस में ही मेंशन नहीं है। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर, ओके। उसके बाद जो सबसे अच्छा वेटेज होता है उसको बोलते हैं fluid mechanics, fluid mechanics and fluid machinery, या फिर हम हाइड्रोलिक मशीन्स बोलते हैं, फ्लूइड मशीनरी, जिसमें हम टरबाइन के बारे में बात करते हैं। तो फ्लूइड मैकेनिक्स के आपको एट टू टेन क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। हालांकि इसका वेटेज हमने एक्सपेक्ट किया था पच्चीस, बीस से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन आठ से दस क्वेश्चन यहाँ पर हैं और सात आठ क्वेश्चन ही यहाँ पर आपको देखने को मिले हैं फ्लूइड मशीनरी से। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है टरबाइंस का क्लासिफिकेशन, टरबाइंस का क्लासिफिकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पंप से क्वेश्चन आए हैं, पंप की मैनोमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती है, पंप से क्वेश्चन आए हैं। उसके बाद टरबाइंस क्लासिफिकेशन से क्या पूछा गया, लो हेड टरबाइन कौन सा होता है, हाई हेड टरबाइन क्या होता है, तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्लूइड मैकेनिक्स और fluid machinery. On an average अगर देखा जाए अठारह बीस क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं यहाँ से। देन आफ्टर अगर हम बात करते हैं थ्योरी ऑफ मशीन से भी क्वेश्चन आए हैं, अच्छे खासे क्वेश्चन देखने को मिले हैं, चार से पांच क्वेश्चन हमको थ्योरी ऑफ मशीन से देखने को मिले हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है degree of freedom. Degree of freedom से क्वेश्चन देखने को मिला है किस तरह का, कि सुपर स्ट्रक्चर की डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होती है, तो एफ की वैल्यू नेगेटिव होती है। सिमिलरली पूछा गया है कि काइनामेटिक चेन क्या होती है, कि लिंक को इंटर कनेक्ट कर देते हैं और वो मोशन में रहते हैं, रिलेटिव मोशन में, तो हमारा क्या कहलाएगा, तो वो मैकेनिज्म कहलाता है। इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं थ्योरी ऑफ मशीन में। यहाँ तक क्लियर है। देन आफ्टर अगर हम बात करते हैं एट्थ टॉपिक, कि एक आता है मटेरियल साइंस, इसके भी आपको क्वेश्चन चार से पांच क्वेश्चन देखने को मिले हैं और इसमें हीट ट्रीटमेंट इंपॉर्टेंट है। ज़्यादा ही क्वेश्चन होंगे, चार से पांच नहीं, I think five to six question आपको देखने को मिले हीट ट्रीटमेंट, क्योंकि आयरन कार्बन डायग्राम से सीमेंटाइट और फेराइट के क्वेश्चन देखने को मिले। Heat treatment, iron carbon diagram बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार बता रहा हूँ और यही चीज़ें आपको कोर्स में पढ़ाई गई हैं बार बार। बिल्कुल डिज़ाइन है हमारा course, examination point of view के लिए डिजाइन किया गया है, बिल्कुल प्रीवियस ईयर के पेपर्स को एनालिसिस करते हुए। जब आप देखोगे लेक्चर्स तब आपको रियलाइज हो जाएगा कोर्स बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में अभी तो दिवाली ऑफर चल रहा है, ठीक है, दिवाली ऑफर या फिर डिस्काउंट आपको मिलेगा, 80% का डिस्काउंट चल रहा है अभी कोर्स पर। तो जिसको भी दो 2020 की प्रिपरेशन करनी है तो अभी डिस्काउंट में ले सकता है, अदरवाइज उसके बाद कोर्स की कॉस्ट बढ़ सकती है, फिर आप मत बोलना सर कि अब कॉस्ट कम करा दो। क्लियर है ना? तो दिवाली ऑफर डिस्काउंट चल रहा है, आप आराम से देख सकते हैं वेबसाइट पर www.cizplus.com, ठीक है। बाकी का जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक ठोको, बिल्कुल लाइक ठोकते रहो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बहुत चीज़ें आपको सीखने को मिलने वाली हैं, ठीक है। Next one ninth ninth topic जो हमारा प्रोडक्शन आता है, प्रोडक्शन, इसके बहुत कम क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तीन से चार क्वेश्चन देखने को मिले हैं, ठीक है, जिसमें मेट्रोलॉजी के कुछ क्वेश्चन है, लिमिट वगैरह के, अलाउंस वगैरह पूछा है, जिसे हम लिमिट फिट टॉलरेंस बोलते हैं, लिमिट फिट टॉलरेंस का क्वेश्चन आया था एक। उसके बाद हमारे वेल्डिंग वगैरह से क्वेश्चन आते हैं, वेल्डिंग से आया है, कास्टिंग से क्वेश्चन आया है। इस तरह से हमारा ये प्रोडक्शन का पार्ट है। और हमारा मेटल कटिंग से भी क्वेश्चन आया है, मेटल कटिंग में जिसमें रेक एंगल और ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो प्रोडक्शन से कुछ क्वेश्चन हमको देखने मिले, हो सकता है इसके क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस दो तीन और एक्स्ट्रा हों, तो फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस होंगे, फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। ये सारा पोर्शन हमारा टेक्निकल में पूछा गया है। मशीन डिजाइन से बहुत कम क्वेश्चन देखने को मिले हैं, एक दो क्वेश्चन है मशीन डिजाइन से, अगर देखना चाहते हो machine design sir, machine design से हमको एक दो तीन क्वेश्चन ही देखने को मिले हैं, बहुत कम वेटेज आया इस बार और कम पूछा ही जाता है, नो डाउट। यहाँ तक चीज़ें बता दो आपको क्लियर हुई कि नहीं टेक्निकल में, बहुत अच्छे। अब मैं नॉन टेक्निकल को और डिस्कस कर लेता हूँ, किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्या क्वेश्चन पूछे गए, वेटेज क्या है, वो चीज़ें और डिस्कस कर लेते हैं। इधर देखना, अगर हम बात करते हैं नॉन टेक्निकल की।
अब यहाँ पर कंफ्यूजन बच्चों को ये आया है कि सबसे पहला जो वेटेज होता है करंट अफेयर्स का होता है सबसे ज़्यादा। करंट अफेयर्स के ऑलमोस्ट टेन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर आपको क्वेश्चंस का वेरिएशन नाइन टू बारह, नाइन टू ट्वेल्व क्वेश्चंस आपको पूछे गए करंट अफेयर्स के ओनली। और ये जो करंट अफेयर्स पूछा गया है ये बेस्ड ऑन 2019 एंड 20 डेटा पूछा गया है, जो मार्च और अप्रैल से पहले पहले का करंट अफेयर्स पूछा गया आपको, ठीक है। तो बिफोर अप्रैल 2020 का करंट अफेयर्स पूछा गया है और कहाँ तक, नवंबर टू नवंबर 2019 तक का। अब करंट अफेयर्स में भी क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं किस तरह क्वेश्चन पूछे गए हैं, कि जैसे मैंने आपको बताया था करंट अफेयर्स को भी आप डिवाइड कर लो कि किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे सबसे पहला टॉपिक कि कौन सी योजना किस स्टेट ने स्टार्ट की, एक क्वेश्चन वहां से बनता है, इस तरह का क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है। दूसरा क्वेश्चन अगर मैं बात करता हूं कि जो हमारा है, एक तो योजना का हो गया, दूसरा क्वेश्चन अगर देखते हैं हम इधर देखो, एक तो हमारा जो स्कीम्स का हो गया, दूसरा स्पोर्ट्स का हो गया। स्पोर्ट्स से क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सी ट्रॉफी किसने जीती। जैसे 2019 का एक क्वेश्चन आया, मैं एग्जांपल ले लेता हूं कि वर्ल्ड टेबल टेनिस का टूर्नामेंट किसने जीता था 2019 का, तो ये वुमेन्स में, वुमेन्स में किसने जीता है वो पूछा गया था, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस हमारे फ्रेम हुए हैं करंट अफेयर्स में। दूसरा यहाँ पर जो वेटेज इस बार ज़्यादा पूछा गया है वो पूछा गया है साइंस में, वो भी केमिस्ट्री और फिजिक्स का। तो केमिस्ट्री के अच्छे खासे क्वेश्चंस देखने को मिले आपको, बिल्कुल बेसिक फंडामेंटल क्वेश्चंस हैं। केमिस्ट्री के आपको फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। सिमिलरली फिजिक्स के भी आपको सिक्स टू सेवन क्वेश्चंस देखने को मिले हैं, ठीक है। सिक्स टू सेवन क्वेश्चंस आपको फिजिक्स के भी देखने को मिले हैं। बायोलॉजी के इस बार कम क्वेश्चन दिखाई दिए हैं, बायो के आपको थ्री टू फोर क्वेश्चंस बायोलॉजी के दिखाई दिए हैं। उसके बाद मोस्ट इंपोर्टेंट हिस्ट्री। अब हिस्ट्री में क्वेश्चन मॉडर्न इंडिया से ज़्यादा पूछा है, मॉडर्न इंडिया से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा है। फोर टू फाइव क्वेश्चंस आए हिस्ट्री के, जिसमें से तीन क्वेश्चन तो सिर्फ मॉडर्न इंडिया से ही है। जैसे कौन सा मॉडर्न इंडिया का इवेंट्स कौन सी डेट को हुआ, किसने कौन सी ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की, इस तरह के क्वेश्चंस फ्रेम किए गए हैं, ठीक है। उसके बाद ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन आए हैं। जैसे अगर मैं बात करता हूँ ज्योग्राफी की, सिक्स वन ज्योग्राफी, तो ज्योग्राफी से जो क्वेश्चन बने हैं लेक्स के बारे में पूछा है, विंड के बारे में पूछा है, क्वेश्चन बनाए इस पर लेक्स विंड, ठीक है। उसके बाद एक लैंडस्लाइड का क्वेश्चन आया था कि मास अगर हमारा एक स्लोप में स्लाइड करता है तो उसको क्या बोलते हैं, तो that is known as landslide, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया ज्योग्राफी में। तो आपके अगर वेट ज्योग्राफी क्वेश्चन की बात करते हैं तो ये फोर टू फाइव क्वेश्चन इसमें ज्योग्राफी में पूछे गए।
पॉलिटी में कम क्वेश्चन देखने को मिले हैं इस बार, वैसे वेटेज पॉलिटी का ज़्यादा होता है, टू से टू टू थ्री क्वेश्चन ही देखने को मिले हैं हमको पॉलिटी में। इसमें से एक क्वेश्चन तो हमारा शेड्यूल के ऊपर था, सेवन्थ शेड्यूल का क्वेश्चन था, सेवन्थ शेड्यूल का आप जानते हैं सेवन्थ शेड्यूल क्या होता है, ठीक है। तो सेवन्थ शेड्यूल किसकी बात करता है, हमारा बात करता है लिस्ट की बात करता है। लिस्ट का क्वेश्चन था, which of the following list का क्वेश्चन था कि अगर ये बात करता है एजुकेशन को किस लिस्ट में रखा जाता है, एजुकेशन किस लिस्ट में, यूनियन में है, सेंट्रल में है या फिर कंकरेंट में है, इस तरह क्वेश्चन पूछा था, यूनियन या फिर सेंटर, सेंटर नहीं स्टेट, यूनियन मतलब सेंटर ही हो गया, क्या लिख दिया है, कोई बात नहीं, मिस्टेक हो जाती है, इंसान से ही होती है। <laughs> सेंटर स्टेट लिस्ट है या फिर कंकरेंट लिस्ट है, तो इस तरह इस तरह का क्वेश्चन आपको देखने को दिखाई दिया है शेड्यूल का। उसके बाद फंडामेंटल राइट से क्वेश्चन आते हैं, आए हैं फंडामेंटल राइट, ठीक है। और इंपॉर्टेंट अगर बात करते हैं अमेंडमेंट से भी क्वेश्चन आ जाता है, इस बार आया नहीं है लेकिन मैं बात कर रहा हूँ अमेंडमेंट से भी क्वेश्चन आता है कि ये किस अमेंडमेंट में हुआ। यहाँ तक क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें आपको दिखाई देती हैं। और दूसरा यूनियन के जितने भी हैं, यूनियन या फिर सेंटर से रिलेटेड, सेंटर से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल हैं या फिर ऑर्गेनाइजेशन जितने भी हैं, या फिर हम बात करते हैं सेंटर में जितने भी आर्टिकल है, जैसे प्रेसिडेंट के बारे में पूछ लेगा, वाइस प्रेसिडेंट के बारे में पूछ लेगा, इस तरह के क्वेश्चंस भी हमको देखने को नजर आते हैं। तो ये हो गया हमारा पॉलिटी का। उसके बाद इकोनॉमी के भी क्वेश्चन नजर आए, दो तीन क्वेश्चन इकोनॉमी के भी नजर आए, उसका भी देख लेते हैं। एट्थ वन इकोनॉमी, ठीक है, इकोनॉमी के भी हमारे दो से तीन क्वेश्चंस नजर आए हैं, टू थ्री मार्क्स के या फिर क्वेश्चंस की बात करते हैं। तो ये था हमारा ओवरऑल वेटेज। अगर मैं देख अगर देखा जाए, अब यहाँ पर हम बात कर लेते कट ऑफ की। अगर देखा जाए तो जिसने भी पेपर अटेम्प्ट किया है 2019 SSC JE MECHANICAL की बात कर रहे हैं हम, तो यहाँ पर अगर आपने 165 से लेके 175 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं, क्वेश्चंस क्या किए, अटेम्प्ट किए, this is the good attempt. ये क्या है, आपका गुड अटेम्प्ट है, अच्छा खासा आपने अटेम्प्ट किया है, लेकिन एक्यूरेसी होनी चाहिए। तो हम एक्सपेक्टेड कर रहे हैं इस बार थोड़ा पेपर का जो लेवल था वो क्या था, मीडियम टू मॉडरेट लेवल था, मीडियम टू मॉडरेट लेवल था, ज़्यादा हार्ड भी नहीं बोल सकते, इजी भी नहीं बोल सकते, ठीक है, मीडियम टू मॉडरेट लेवल था, टेक्निकल भी और नॉन टेक्निकल भी, ठीक है। यहाँ पर लोगों को कंफ्यूजन ये हुआ होगा कि करंट अफेयर्स ज़्यादातर लोग ट्वेंटी ट्वेंटी का पढ़ के चले गए होंगे और क्वेश्चन 2019 का पूछा गया है, तो आपको डेटा याद नहीं रहता है, हर किसी के साथ ऐसा हुआ होगा, तो टेंशन नहीं लेनी, इसीलिए थोड़ा सा कट ऑफ इस बार कम जा सकता है। बट एक्सपेक्टेड कट ऑफ की अगर हम बात करते हैं, एक्सपेक्टेड कट ऑफ।
एक्सपेक्टेड कट ऑफ की अगर बात करते हैं तो वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ आप लेके चलो, आपको 145 से लेके 155 तक ऑब्जर्व हो सकता है कट ऑफ, क्योंकि सीट भी थोड़ी सी कम है इस बार, तो 145 से 155 आपका कट ऑफ हो सकता है। बोलो सर आपने तो बोला ये गुड अटेम्प्ट है, तो इसमें 100% एक्यूरेसी किसी की नहीं होती है, आप भी भली भांति जानते हो। तो 165 से 175 आपने अटेम्प्ट किए हैं, तो कुछ क्वेश्चंस आपके थोड़े से इधर उधर हो गए होंगे, तो आपके ऑलमोस्ट 145 से 155 आनी चाहिए अगर आपकी 85% से अबव एक्यूरेसी है, 90% एक्यूरेसी मान लो, ठीक है। तो this is the expected cut off. बाकी चीज़ें बहुत क्लियर हैं, सिंपल हैं, टेंशन नहीं किसी को लेनी। अगर किसी का पेपर थोड़ा बहुत इधर उधर हो गया है फिर भी टेंशन नहीं लेनी। मैंने फिर बता रहा हूँ, एक बार फिर रिमाइंड करा देता हूँ आपको कि SSC JE 2020 के लिए Mechanical का एक फास्ट ट्रैक कोर्स है। कौन सा कोर्स? फास्ट ट्रैक कोर्स, तो डिजाइन किया गया है बिल्कुल SSC JE एग्जाम को फॉलो करते हुए। प्रीवियस ईयर के जितने भी पैटर्न के क्वेश्चंस आते हैं उन सबको फॉलो किया गया है और इस तरह का क्वेश्चंस का पैटर्न आपके लिए पूरा सिलेबस डिजाइन किया गया है, ठीक है। तो ये कोर्स अगर आपको परचेज करना है तो वेबसाइट पर विजिट करो www.cizplus.com पर। दूसरा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना भूलना है, लाइक करो, यहाँ पर एक बटन दिखाई दे रही होगी, लाइक करो, इसको हिट करो, लाइक हिट, ठीक है। और चैनल सब्सक्राइब करो। जिसने भी अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, मोस्ट इंपोर्टेंट, क्योंकि यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेंगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको भी ज्वाइन कर लेना है। व्हाट्सएप का भी ग्रुप आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज का सेशन बहुत ही खूबसूरत रहा है। दूसरी चीज़, जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं वो एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कितना नंबर का आपने अटेम्प्ट किया है, कितने नंबर का आपने अटेम्प्ट किया है और आपके कितने नंबर एक्सपेक्टेड हो रहे हैं, ताकि हमारा और भी जो एनालिसिस करेंगे वो और एक्यूरेट हो जाए कि हाँ इतने तक अगर आप हो तो बिल्कुल एक्यूरेट ही फील कर सकते हो या फिर कॉन्फिडेंट फील कर सकते हो कि हाँ हमारा सिलेक्शन होना है, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही बहुत है। एक बार चैनल नहीं सब्सक्राइब किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर आगे के लेक्चर हम लेके आते हैं, अब के लिए कुछ कंटेंट भी प्रोवाइड करेंगे, कुछ चीज़ों को बताएंगे कि कौन सा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तो मैंने आज डिस्कस कर ही लिया है। कुछ चीज़ों को मैं एक्सप्लेन करूंगा, टॉपिक वाइज मैं वीडियोस भी लेके आऊँगा। आप मुझे थोड़ा सा सजेस्ट किया करो ताकि हम आपके लिए हेल्पफुल वीडियोस क्रिएट कर सकें, ठीक है। बाकी कोर्स आपके लिए डिज़ाइन कर दिया है, आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा और ऐप पर भी मिल जाएगा। ऐप भी हमारा CIZ Plus नाम से, इस पर आप जाके देख सकते हैं। चलो आज के लिए इतना ही बहुत। Thanks for watching, tata, bye bye.